तो फिल्म के पहले सीन में आप लोग देखेंगे तो खेसारी जी के पीछे काफी सारे लड़के भाग रहे होते हैं, लेकिन वहीं जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो हमें खेसारी जी के पीछे केवल दो तीन लड़के ही दिखते हैं, जिसमें कि सामने ये खेसारी जी हैं और उनके पीछे वो दो तीन लड़के हैं। लेकिन पिछले सीन में तो वहाँ पे दस बारह लड़के थे या फिर उससे भी ज्यादा। और यदि आप लोगों ने तब ध्यान नहीं दिया तो इस सीन में देख लीजिए, इस सीन में वो सारे लड़के यहाँ पे साफ साफ दिखाई दे रहे हैं।
हाँ?
तो फिर पिछली सीन में वहाँ पे उतने कम लड़के कैसे थे?
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
और हाँ, जरा आप लोग इस सीन को ध्यान से देखिए। इस सीन में जब ये आदमी खेसारी जी को धक्का देता है तो उनके सामने कुछ भी नहीं रखा हुआ है, केवल एक चारपाई रखी हुई है।
अच्छा।
इसके हिसाब से खेसारी जी को चारपाई पे गिरना चाहिए, लेकिन नहीं।
हाँ?
जरा आप लोग नेक्स्ट सीन को देखिए। अरे ये क्या, खेसारी जी तो भूसे पे गिर रहे हैं।
कुछ भी।
अब इस सीन में खेसारी जी जब अपने पिता के लिए छाता लाते हैं तो इन तीनों के अलावा उस रास्ते पे और कोई भी नहीं आ जा रहा है, और ये चीज आप लोग भी साफ-साफ देख सकते हैं। लेकिन वहीं जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो वहाँ पे ये आदमी का हाथ दिखाई देने लगता है। लेकिन जब कैमरा ऊपर से दिखा रहा था तो दूर दूर तक वहाँ पे तो कोई आदमी औरत नहीं थी, तो फिर ये आदमी यहाँ पे कहाँ से आ गया?
हाँ?
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
और हाँ दोस्तों, ये वीडियो केवल आपके मनोरंजन के लिए बनाई गई है, तो इसे सीरियसली लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
चल झूठा।
अब इस सीन में आप लोग उस पेड़ को ध्यान से देखेंगे तो उसके पत्ते हिल रहे होते हैं। इसका मतलब कि इधर हवा तो चल रही है, लेकिन भाई जब हवा चल रही है तो केवल उस पेड़ के पत्ते क्यों हिल रहे हैं?
हाँ?
यहाँ पे ये फूल वगैरह क्यों नहीं हिल रहे हैं? अब भाई खेसारी जी के पिता कहते हैं कि खेसारी उनका लड़का नहीं है
नाम राशन कार्ड से काट दी।
और वो खेसारी जी का नाम राशन कार्ड से कटवाने के लिए कहते हैं। लेकिन जब वो खेसारी जी का नाम राशन कार्ड से हटा देंगे तो नुकसान तो उनका होगा।
बात तो सही है।
अब इस सीन में खेसारी जी पेड़ पर से ये छोटे-छोटे आम नीचे गिरा रहे होते हैं, लेकिन ये आम केवल देखने में छोटे हैं भाई, इनका साइज इतना बड़ा-बड़ा है, तो यदि ये किसी के सर पे गिरेंगे तो चोट तो लगेगी। लेकिन भाई खेसारी जी पूरी टोकरी के आम इस लड़की के सर पे गिरा देते हैं, लेकिन भाई ये तो मजे से डांस कर रही है, इसको तो चोट भी नहीं लग रही।
कुछ भी।
खैर इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक है, वहाँ पर भी फॉलो कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।